मेरे प्यारे परिवार जनों, जब हम इतिहास की दर्म नजर करते हैं, तो इतिहास में कुछ पल ऐसे आते हैं, जो अपनी अमीड छाप छोड़कर रहे जाते हैं, और उसका प्रभाव सदियों तक रहता है, और कभी-कभी शुरुआत में वो बहुत छोटा लगता है, छोटी सी घटना लगती है, लेकिन वो अनेक समस्याओं की जड़ बन जाती है, हमें याद है, हजार बारा सो साल पहले, इस देश पर आकर्मा हुआ, एक छोटे से राज के छोटे से राज राजा का पराजे हुआ, लेकिन तब पता तक नहीं था, कि एक घटना भारत को हजार सार की गुलामी में फसा देगी, और हम गुलामी में जगरते गए, जगरते गए, जगरते गए, जो आया लूडता गया, जो जिसका मन चाहा हम पे आके सवार हो गया, कैसा विप्रित काल रहा होगा, हजार साल का, मेरे प्यारे परिवार जनों गटना छोटी क्यों नहों लेकिन हजार साल तक प्रभाव छोड़के रही है लेकिन मैं आज इस बात का जिक्र इसले करना चाहता हूँ कि भारत के वीरों ने इस कालखंड में कोई गुभाग ऐसा नहीं था कोई समय ऐसा नहीं था जब उन्होंने देश की आजाती के लोग को गल्ता न रखा हो बलिदान की परंपरा न बनाए माभारती बेडियों से मक्त होने के लिए उठखड़ी हुई थी जंजिरों को जग्जोर रही थी और देश की नारी शक्ती देश की वासक्ते देश के किसान देश के गाउं के लोग मद्दूर कोई हिंदुस्तानी ऐसा नहीं था जो आजादी के सपने को लेकर के जीता नह के लिए मर मिट्रने के लिए तयार होने वालों की एक बड़ी फोस्त तयार हो गई थी जहनों में जबानी खपाने वाले अनेक महापुरोष्ट कि हमारे देश की आजहादी क्यों जंद गुलामी की बेडियों को तोड़ने के लिए लगे हुए थे मेरे प्यारे परिवार जन चेतना को वो व्यापक रूप त्याग और तपस्या का वो व्यापक रूप जन जन के अंदर एक नए विश्वाज जगाने वाला वत्पल आखिरकर 1947 में देश आजहाद हुआ हजार साल की गुलामी में संजोए हुए सपने देश वाचिये पूरे करते हुए देखे साथियों मैं हजार साल पहले की बात इसलिए कह रहा हूँ मैं देख रहा हूँ फिर एक बार देश के सामने एक मोका आया है इस ऐसे कालखन में हम जी रहे हैं ऐसे कालखन में हमने प्रवेश किया है और यह हमारा सवभाग्य है कि भारत के ऐसे अमरित काल में यह अमरित काल का पहला वर्ष है या तो हम जवानी में जी रहे हैं या हम माभारत की गोद में जन्म ले चुके हैं और ये कानखन मेरे शब्द लिख करके रखे मेरे प्यारे प्यरिवार जनों इस कानखन में जो हम करेंगे जो कदम उठाएंगे जितना त्याग करेंगे तपस्या करेंगे सर्वजिन हिताएं सर्वजिन सुखाएं एक के बाद एक फैंसले लेंगे आने वाले एक हजार साल का देश का स्वननिम इतिहास उससे अंकुरित होने वाला है